पिछले वीडियो में हम लोगों ने डिस्कस करा कि क्या होता है एक्शन, क्या होता है रिड्यूसर्स, इन चीज़ों को हम लोगों ने काफ़ी अच्छी तरीके से समझा था। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि हम किस तरीके से redux के अंदर एक store को क्रिएट करते हैं। तो आप लोग यहाँ पे देख ही सकते हो, अपना वी एस कोड तो ओपन ही है। तो यहाँ पे सोर्स पे चलेंगे और यहाँ पे हमने पिछले वीडियो में क्या करा, एक तो रिड्यूसर बनाया और एक एक्शन बनाया। एक्शन के अंदर हमने क्या करा, इंडेक्स डॉट जे एस बनाया और जिसके अंदर हमने कुछ इतना करा, सिंपल है, ठीक है। और इसी के साथ साथ हमने क्या करा, रिड्यूसर के अंदर दो फाइल बनाई, एक increment decrement dot J S, sort के अंदर I N C और D E C dot J S, और जिसके अंदर कुछ ये करा था। अब इन चीज़ों को आपको समझना है तो आपको पिछले वाला वीडियो देखना पड़ेगा, ठीक है। और उसके बाद में हमने एक इंडेक्स डॉट जे एस बनाई थी। ये सारों के बारे में ऑलरेडी मैंने डिस्कस कर रखा है उस वीडियो के अंदर, ठीक है। ओके, तो हम क्या करेंगे store बनाने के लिए, सबसे पहले हम ऐसा करेंगे, ये जो हमारा सोर्स है इसके अंदर आके फाइल बनाएंगे, लिखेंगे सिंपल स्टोर डॉट जे एस, इस तरीके से सिंपल। अगर मुझे store बनाना है तो मैं क्या करूँगा, स्टोर डॉट जे एस लिखूँगा। आप अपना नाम भी रख सकते हो, लेकिन सेंस कर रहा है store, इसलिए मैं यहाँ पे स्टोर डॉट जे एस रख रहा हूँ, ठीक है। बहुत ही बढ़िया। तो मैं सबसे पहले करूँगा क्या, सबसे पहले अगर मैं इस रिड्यूसर्स के अंदर जाऊँ और इस इंडेक्स डॉट जे एस के अंदर जाऊँ तो इसके अंदर मैं एक चीज़ एक्सपोर्ट कर रहा हूँ। मैं क्या एक्सपोर्ट कर रहा हूँ, मैं इस चीज़ को एक्सपोर्ट कर रहा हूँ। आप लोग यहाँ पे देख सकते हो रूट रिड्यूसर को मैं क्या कर रहा हूँ, एक्सपोर्ट कर रहा हूँ। तो मैं क्या करूँगा, इस स्टोर डॉट जे एस के अंदर सबसे पहले मैं इसको इंपोर्ट करूँगा, ठीक है। तो मैं लिखूँगा सबसे पहले इंपोर्ट करो किसको, इस रूट और रिड्यूसर्स को। अगर जैसे मैं इंटरप्रेज करूँगा तो आप लोग देखोगे ये ऑटोमेटिक रिड्यूसर से क्या हो चुका है, अपना इंपोर्ट हो चुका है। बहुत ही बढ़िया, ठीक है। तो ये हमने यहाँ पे कर लिया। अब हम करेंगे क्या, अब सबसे पहले अगर आपको store क्रिएट करना है redux के अंदर तो सिंपल कुछ नहीं करना, सबसे पहले आपको लिखना पड़ेगा इंपोर्ट, इस तरीके से, इस तरीके से मेथड को आपको यहाँ पे इंपोर्ट करना पड़ेगा। सबसे पहले मैं यहाँ पे डाल देता हूँ फ्रॉम redux, इस तरीके से, ठीक है। और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ सबसे पहले क्या, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ कि जो अपना क्रिएट store है वो सिंपल। तो इस क्रिएट store को मैंने इंपोर्ट कर लिया redux से। अब redux हम लोग ऑलरेडी इंस्टॉल करा है, आपने अगर स्टार्टिंग से वीडियो नहीं देखे हैं redux वाली सीरीज़ के तो देखना, आपको सब पता चलेगा इसके अंदर, ठीक है। बहुत ही बढ़िया, इतना हमने करा। उसके बाद में हम करेंगे क्या, उसके बाद में हम लोग सिंपल ऐसा लिखेंगे कॉन्स्ट store इक्वल्स टू, अब store यार एक वेरिएबल ले रहा हूँ मैं, ऐसा समझ लो, आप वेरिएबल का नाम कुछ भी ले सकते हो, ठीक है। मैं store ले रहा हूँ क्योंकि store है एक, ठीक है। store इक्वल्स टू ये जो अपना क्रिएट store है इसके अंदर हम क्या करेंगे, इसके अंदर हम सिंपल ऐसा करेंगे, सबसे पहले तो इसमें अपना जो रूट रिड्यूसर है, ये जो अपना रूट रिड्यूसर है इसको पास करेंगे। तो मैं यहाँ पे लिखूंगा रूट रिड्यूसर को यहाँ पे लेके आ जाओ, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग इसी में यही चीज़ पास करते हैं, सेमीकोलन देंगे और यहाँ पे इसको एक्सपोर्ट कर देंगे।
डिफ़ॉल्ट store सेट कर देंगे, ठीक है। बस मैंने कुछ नहीं करा, जो करा आपके सामने इतना ही करा है मैंने, ठीक है। बाकी चीज़ें इसमें चेंजमेंट करनी होंगी तो आगे करेंगे, अभी के लिए मैं ज़्यादा कुछ नहीं कर रहा हूँ। एक्सपोर्ट कर दिया मैंने सिंपल इस store को डिफ़ॉल्ट मोड में, ठीक है, बहुत ही बढ़िया। अब करेंगे क्या, सबसे पहले यहाँ पे आ, हमारी जो इंडेक्स डॉट जे एस है, आ, कौन सी जो हमारी इंडेक्स डॉट जे एस है जस्ट सोर्स के अंदर रखी है, किसी डायरेक्टरी के अंदर नहीं है, सोर्स के डायरेक्टरी उसमें नहीं है। यहाँ पे जो हमारी जो मेन इंडेक्स डॉट जे एस है यहाँ पे आएंगे और यहाँ पे सबसे पहले क्या करना है अपने को, ये जो अपना store है, ये store की मैं बात कर रहा हूँ, इस store को मुझे इस इंडेक्स डॉट जे एस के अंदर क्या करना है, इंपोर्ट करना है। तो मैं यहाँ पे लिखूँगा सबसे पहले इंपोर्ट store और इंटरप्रेस करूँगा, तो ये क्या करेगा, store से इसको क्या कर लेगा, इंपोर्ट कर लेगा, बहुत ही बढ़िया, ठीक है। अब क्या करेंगे, अभी के लिए इसको मैं इंपोर्ट करके छोड़ देता हूँ, ठीक है। अब मैं ऐसा करूँगा, सबसे पहले मुझे प्रोवाइडर लगेगा। अब प्रोवाइडर क्या है, क्यों है, टेंशन मतलब बताऊँगा, लेकिन सबसे पहले इसको आप इंपोर्ट कर लो, ठीक है। तो इंपोर्ट प्रोवाइडर मतलब क्या, प्रोवाइडर मतलब प्रोवाइड करने का कोई जरिया, ठीक है, तो वो प्रोवाइडर है, सिंपल ऐसा देसी भाषा के अंदर समझ लो एक बार। तो प्रोवाइडर इंटरप्रेज करूँगा तो react redux से ऑटोमेटिक ये इंपोर्ट कर लेगा इस प्रोवाइडर को, ठीक है। अब आपका ये जो ऐप है, ठीक है, इसके बाहरी जैसे ही रिएक्ट और स्ट्रिक्ट मोड यहाँ पे इस तरीके से लिखा गया है, वैसे ही आपको लिखना है। तो यहाँ पे आपको इस तरीके से लिखना है इसमें प्रोवाइडर, ठीक है। और इस प्रोवाइडर को आप लोग क्या करोगे, यहाँ पे इसका एंडिंग टैग, टैग ही बोल सकते हो यार आप इसको, इंटरप्रेज करो और इसके बीच में इस ऐप को रख दो कुछ इस तरीके से, सिंपल, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही सही है। अब इस प्रोवाइडर के अंदर एज ए प्रॉप्स मैं सेट कर सकता हूँ मेरे इस store को, इस store को मैं एज ए प्रॉप सेट कर सकता हूँ। तो अब प्रॉप्स मत पूछना यार क्या होता है, अगर आपको प्रॉप्स नहीं पता है तो आपको react js वाला सीरीज़ देखना चाहिए, उसके अंदर मैंने काफ़ी डिटेल में बताया है कि प्रॉप्स क्या होता है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे जाऊँ चलूँगा सिंपल प्रॉप्स, और प्रॉप्स नहीं मैं यहाँ पे लिखूँगा जो अपना store है, ठीक है, इसके अंदर मैं एज ए store सेट करूँगा, ठीक है। तो ये मैं यहाँ पे प्रॉप्स सेंड कर रहा हूँ यहाँ से। अब इसको मैं यूज़ तो आज की वीडियो में नहीं करूँगा, आज के लिए तो इतना काफ़ी है, लेकिन जितना मैंने बताया उस पर प्रैक्टिस कर लेना। मैंने कुछ खास नहीं करा, मैंने एक स्टोर डॉट जेएस नाम से फाइल बनाई यहाँ पे, और इसके अंदर मैंने कुछ ये करा। सबसे पहले इस रूट रिड्यूसर को मैंने इंपोर्ट करा, कहाँ से करा, मैंने इसको करा इस रिड्यूसर के अंदर, रिड्यूसर्स के अंदर ये जो हमारा इंडेक्स डॉट जेएस है यहाँ से, ठीक है। मैं काम करता हूँ यहाँ पे इसके अंदर चल के इस तरीके से मैं लिख देता हूँ इंडेक्स, ठीक है, ताकि आपको कन्फ्यूजन ना हो। इस इंडेक्स से मैंने क्या करा, इसको यहाँ पे इंपोर्ट करा, उसके बाद में मैंने क्रिएट store को इंपोर्ट करा redux से, उसके बाद में मैंने एज ए वेरिएबल के अंदर पास करा क्रिएट store रूट रिड्यूसर, ठीक है, ठीक है। तो अगर मैं सेव करूँगा तो आपको कुछ ज़्यादा यहाँ पे चीज़ देखने को मिलेंगी नहीं। अगर मैं आपको बताऊँ तो ये है सिंपल इसका फाइनल आउटपुट। तो प्लस पे क्लिक करूँगा, माइनस पे क्लिक करूँगा, कुछ नहीं होने वाला, ठीक है।
कुछ नहीं होगा क्योंकि हमने कुछ इतना खास करा ही नहीं है, होगा भी क्या, ठीक है। लेकिन जाते जाते मैं आपको एक चीज़ और बता देना चाहता हूँ। यहाँ पे देखो कंसोल में इन्होंने बोल रखा है कि download the React dev tools for a better development experience. तो आपको क्या करना है, यहाँ पे ये जो लिंक आ रहा है इस पर क्लिक करना है, ये वाला पेज ओपन हो जाएगा। और यहाँ पे जो माइक्रोसॉफ्ट एड्स एडन्स, इस पर आपको सिंपल क्लिक करना है और अब एक पेज ओपन हो रहा है अपने सामने, थोड़ा टाइम ले रहा है। तो सबसे पहले अपने को क्या करना है, इस रिएक्ट डेवलपर टूल ये एक एक्सटेंशन है, ठीक है। तो मुझे क्या करना है, सिंपल इसको इंस्टॉल कर लेना है, गेट पे चलना है और इसको ऐड एक्सटेंशन कर लेना है, ठीक है। तो अगर मैं आपको यहाँ पे लेके चलूँ तो ये डाउनलोड हो रहा है यहाँ पे और अभी जल्दी ये इंस्टॉल भी हो जाएगा। तो हो रहा है इंस्टॉल, आई थिंक ये हो ही चुका है, हो चुका है, ठीक है। अब ये एरर अपने पास नहीं आएगी, जैसे मैं इस पेज को रिफ्रेश करूँगा तो इस बार ये चीज़ नहीं आएगी, ठीक है। बहुत ही बढ़िया। इसी के साथ साथ हम क्या करेंगे, इसी के साथ साथ हम लोग redux का डेव टूल्स भी इंस्टॉल करेंगे। तो redux का भी एक डेव टूल्स आता है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं अगर आपको redux डेव टूल्स पे लेके चलूँ, redux डेवलपर टूल्स या फिर डेव टूल्स ये वाला, इस पर मैं आपको आपको लेके चलूँ, या फिर आपको मैं सिंपल इसको हटा के ये जो अपना एक्सटेंशन है ओपन मैनेज एक्सटेंशन पे लेके चलूँ और यहाँ पर आके यहाँ पे मैं सिंपल टाइप करूँ redux और डेव टूल्स, इस तरीके से आई थिंक सजेशन में आना चाहिए था बट नहीं आया। आ, मैं इसको सर्च करूँगा, मैं इसको सर्च करूँगा गेट माइक्रोसॉफ्ट एड्स एक्सटेंशन पे सिंपल चलूँगा और मैं कुछ एक्सटेंशंस को सर्च करूँगा यहाँ पे आके, और यहाँ पे मुझे लिखना है redux और डेव, ये जो डेव टूल्स एक्सटेंशन आ रहा है इस पर सिंपल चलेंगे। हाँ, और ये जो एक्सटेंशन है इसको सिंपल मुझे क्या कर लेना है, इंस्टॉल कर लेना है, ऐड एक्सटेंशन पे क्लिक करना है और ये अभी डाउनलोड हो जाएगा और ऑटोमेटिक इंस्टॉल भी हो जाएगा अपने ब्राउज़र के अंदर। तो बहुत ही बढ़िया है, ठीक है। तो ये है और ये अभी इंस्टॉल हो जाएगा, ये इंस्टॉल हो जाएगा। इसी के साथ साथ मैं एक चीज़ आपको और बताना चाहूँगा, आप यहाँ पे सिंपल लिखोगे redux और डेवलपर टूल्स इस पर, लेकिन ऑटोमेटिक बिंग पे सर्च कर रहा है। तो मैं क्या करूँगा, एक काम करूँगा जल्दी से, आ, मैं इस वाले लिंक पे जाऊँगा, ठीक है। तो ये लिंक तो वैसे मैं आपको दे दूँगा, लेकिन मैं एक काम करूँगा, इस पर चलूँगा और ये मुझे गिटहब पे लेके चलेगा, ये मुझे गिटहब पे लेके चलेगा। और इन्होंने बता रखा है कि आपको redux डेव टूल्स को किस तरीके से यूज़ करना होता है। तो टेंशन मत लेना, ये वाला लिंक मैं आपको दे दूँगा नीचे, ठीक है, डिस्क्रिप्शन में। तो यहाँ पे मैं सिंपल जस्ट नीचे जाऊँगा, आपको डॉक्यूमेंट्स में क्या सबसे पहला जो अपना browser extension installation and configuration है इस पर क्लिक करना है। इस पर जैसे क्लिक करते हो आप तो इन्होंने काफ़ी अच्छे तरीके से यहाँ पे बता रखा है, ब्राउज़र के लिए है, तो हम इस पर क्लिक करके और इस पेज पे आ चुके हैं। और आप थोड़ा नीचे आओगे तो यहाँ पे देखो बेसिक store, और इसके अंदर ये जो कोड है इसको सिंपल कॉपी कर लेना है।
इसको कॉपी कर लेना है इसको, ये जो अपना विंडोज़ redux जो भी यहाँ पे लिखा है इसको आपको सिंपल कॉपी कर लेना है। और कॉपी करके अपना जो store है, अपना जो store डॉट जे एस है इसके अंदर ये जो हम क्रिएट store कर रहे हैं, एक तो हमने रूट रिड्यूसर पास करा, आपको कोमा लगा के यहाँ पे पास करना है ये वाला कोड सिंपल, ठीक है। ये जो भी है ये आपको पास कर देना है। और फिर क्या करना है आपको, आपको अपनी ऐप को सिंपल सेव करना है, आपको अपनी ऐप को सिंपल सेव करना है। और सेव करने के बाद में क्या करना है, आपको यहाँ पे आना है। और अब ठीक है, अब यहाँ पे अपने जो अपना redux डेव टूल्स है इसको क्या करो आप लोग सिंपल करो इसको ओपन। तो मैं यहाँ पे ओपन इन पैनल तो इस पर क्लिक करूँगा, ठीक है। इस पर क्लिक करने पे ये ओपन हो जाएगा, यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। और राइट, और अब आपको यहाँ पे एक स्टेट का ऑप्शन मिलेगा इसके अंदर। तो जैसे आप स्टेट पे क्लिक करोगे तो अभी तो अनडिफाइंड आ रहा है, अभी अनडिफाइंड आ रहा है। आई थिंक मैंने सेव नहीं करी मेरी ऐप को, तो मैं मेरी ऐप को सेव करूँगा सबसे पहले तो, ठीक है। और आई थिंक सेव अब हुई है कंपाइल मेरी एप्लीकेशन पर रन होने पे यहाँ पे आ चुकी है एक एरर, बोल रहा है एक्सपेक्टेड ट्रिपल इक्वल्स टू। कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। मुझे क्या करना पड़ेगा, मुझे ये जो I N C D E C S के अंदर मैं यहाँ पे डबल इक्वल्स टू लगा रहा हूँ, यहाँ पे मुझे ट्रिपल इक्वल टू लगाने पड़ेंगे। तो बोल रहा है तो लगा देते हैं, सिंपल सेव करेंगे, ठीक है। ओके, अब सेव करते हैं तो इस बार कोई एरर नहीं है, ठीक है। अब क्या करेंगे, यहाँ पे चलेंगे तो ऐप प्रॉपर रन हुई, बहुत ही बढ़िया। अब क्या करेंगे, सिंपल यहाँ पे चलेंगे और इस पेज को रिफ्रेश करेंगे एक बार। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, रिफ्रेश करने की ज़रूरी नहीं है। आप लोग यहाँ पे इस स्टेट के अंदर जैसे ही क्लिक करोगे तो I N C O D E C और यहाँ पे इसकी स्टेट क्या मिल रही है आपको, जीरो मिल रही है। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि ये कहाँ से मिल रहा है, ये यहाँ से मिल रहा है, ठीक है। अब जैसे मैं इसकी स्टेट कर देता हूँ यहाँ पे पचास, इस तरीके से मान लो मैंने पचास कर दी इसकी स्टेट, जैसे हमारी ऐप कंपाइल हुई और यहाँ पे मैं गया तो ये पचास होना चाहिए था, बट अनडिफाइंड आ रहा है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। अगेन स्टेट पे क्लिक करेंगे तो अनडिफाइंड क्यों आया बट ये, ऑलराइट, मैंने शायद मेरी ऐप को रन यहाँ पे नहीं करा। अब यहाँ पे चलूँगा, ये देखो अब यहाँ पे देख सकते हो पचास आ चुका है, ठीक है। तो ये अपना Redux डेव टूल्स है, इसका यूज़ काफ़ी होता है डेवलपमेंट में, तो मैंने बताना था बता दिया, ठीक है। तो इस तरीके से हम एक सिंपल store क्रिएट करते हैं और इस तरीके से हम क्या करते हैं, हमारे redux डेव टूल को सेटअप करते हैं। होप कि आपको ये सारी चीज़ें समझ में आ गई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और ये जल्दी हमारी एप्लीकेशन प्लस और माइनस पे क्लिक करने पे काम करने वाली है, ठीक है। तो आपको कोई चीज़ समझ में नहीं आ रही है तो आप नीचे कमेंट करो, पूछो कि ये चीज़ किस तरीके से हुई। और एक चीज़ बता दूं, redux थोड़ा सा अलग तरीके से है, क्योंकि देखो अगर आप लोग शुरुआती में ये चीज़ को देखते हो कि redux किस तरीके से होता है, मैं भी आपको समझ में नहीं आया, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें इसमें थोड़ी कॉम्प्लेक्स हैं, थोड़ा सा घूम जाता है माइंड अपना। तो टेंशन मतलब प्रैक्टिस करनी है और कमेंट करने हैं कि ये चीज़ समझ में नहीं आई, डेफिनेटली आंसर किया जाएगा। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you guys watching this video, bye bye.